दोस्तों very good morning to all of you. आज के शानदार वीडियो में हम लोग सिक्स ऑफ नवंबर और सात नवंबर दोनों दिनों के करंट अफेयर्स के क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे। मैं सौरभ गुप्ता आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस शानदार वीडियो में। तो दोस्तों आज का जो पहला प्रश्न है वो है कि वर्ष 2021 का जो बुकर प्राइस है, मैन बुकर प्राइस है, वो किसे प्रदान किया गया है। तो मैंने इस क्वेश्चन को अपने टेलीग्राम पर भी शेयर करेंगे and you will be shocked to see कि 60% लोगों ने ऑप्शन नंबर बी को सही बताया, जो कि गलत है। ऑप्शन नंबर बी नहीं होगा। ये 2020 का जो मैन बुकर पुरस्कार था वो दिया गया था डगलस स्टुअर्ट को, लेकिन जो वर्ष 2021 का ये पुरस्कार है ये दिया गया है डेमन गलगुट को। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि इसको डेमन गलगुट को दिया गया है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं डगलस स्टुअर्ट, डगलस स्टुअर्ट जो है ये वर्ष 2020 के विजेता थे, ना कि 21 के। 21 के विजेता का नाम है डेमन गलगुट। और ये जो क्वेश्चन है एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, इसको कभी भी मिस मत करना। तो डेमन गलगुट का एक फ़ोटो देख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं डेमन गलगुट, ये रहे डेमन गलगुट, ठीक है। तो डेमन गलगुट का फोटो देख सकते हैं, जिनको उनके उपन्यास जिसका नाम है the promise के लिए मैन बुकर प्राइज से सम्मानित किया गया है। तो डेमन गलगुट का फोटो देख लीजिए और ये भी याद रखिए कि किस उपन्यास के लिए इनको ये पुरस्कार दिया गया है। तो आंसर हो जाएगा कि the promise नाम से ये जो उपन्यास है, the promise नाम से जो उपन्यास है उसके लिए डेमन गलगुट को ये पुरस्कार प्रदान किया गया है। अब इसके बाद में बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन आता है कि ये कौन से देश के प्रसिद्ध नाटककार हैं। तो आंसर हो जाएगा वे साउथ अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका के प्रसिद्ध नाटककार और उपन्यासकार हैं। साथ ही साथ में इनको जिस उपन्यास के लिए ये पुरस्कार दिया गया है वो भी मैं आपको बता चुका हूँ, the promise. The promise के लिए उनको ये मैन बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो इसको भी आप लोग समझ सकते हैं। आगे चलते हैं, इसमें एक चीज़ याद रखना है कि जो इसमें ऑप्शन नंबर बी है। अब दोस्तों कंफ्यूजन कहाँ से क्रिएट होता है, वर्ष 2020 का जो नोबेल था उसको 2021 में दिया गया था, इस वजह से लोगों को डगलस स्टुअर्ट सही लग रहा होगा, लेकिन वर्ष 2020 का पुरस्कार इनको दिया गया था डगलस स्टुअर्ट को। और उनको किस उपन्यास के लिए मैन बुकर प्राइज दिया गया था, आंसर हो जाएगा सुग्गी बेन। तो सुग्गी बेन नाम से एक उपन्यास था, सुग्गी बेन नाम से एक उपन्यास था, जिसकी वजह से नामक इस उपन्यास के लिए उन्हें यह पुरस्कार प्रदान किया गया था। अब ये जो मैन बुकर पुरस्कार है, ये अंग्रेजी भाषा में जो नॉवेल लिखे जाते हैं उनके लिए ये पुरस्कार प्रदान किया जाता है। अभी रिसेंट में एक एग्जाम में क्वेश्चन देखा था कि मैन बुकर पुरस्कारों की शुरुआत कब हुई थी, तो आंसर हो जाएगा कि इन पुरस्कारों की शुरुआत जो है ये 1969, इन पुरस्कारों की शुरुआत 1969 में करी गई थी। सबसे पहली बार, सबसे पहली बार यह पुरस्कार 1969 में पीएच न्यूबाई, पीएच न्यूबाई को उनके उपन्यास समथिंग टू आंसर फॉर के लिए प्रदान किया गया था। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखना चाहिए। इसके बाद में दोस्तों एक और पॉइंट यहाँ पर बनता है कि भारत से किसको किसको ये पुरस्कार दिया गया है। तो भारत से सबसे पहले ये पुरस्कार पाने वाली महिला बनी है, राइटर बनी है अरुंधति रॉय। तो अरुंधति रॉय को भारत की तरफ से सबसे पहले मैन बुकर प्राइज से सम्मानित किया गया था और उनको वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। उनका एक उपन्यास है जो कि इसके लिए चुना गया था, जिसका नाम है the God of the small things, उसके लिए उन्हें ये सम्मान दिया गया था। तो ये भी पॉइंट आपको याद रखना है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। करंट अफेयर्स का अगला क्वेश्चन बनता है कि नवंबर 2021 में किस संस्था ने whistle blower portal, whistle blower portal की शुरुआत करी है? तो आंसर हो जाएगा हाल ही में I R E D A, हाल ही में I R E D A. तो हाल ही में I R E D A नामक एक संस्था है जिसने कि व्हिसल ब्लोअर पोर्टल को शुरू करने की घोषणा करी है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं पीछे आपको E I R E D A IREDA का लोगो भी दिख रहा होगा, जिन्होंने व्हिसल ब्लोअर पोर्टल की शुरुआत करी है, जो कि बिजली से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी, खुफिया जानकारी जैसे कि बिजली चोरी और इन सभी चीज़ों से संबंधित ये पोर्टल बनाया गया है। साथ ही साथ में I R D R D A का फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है Indian renewable energy development agency limited, ये इसका फुल फॉर्म होता है। क्वेश्चन होता है जिस तरीके से अ, इंडिया में आईपीएल होता है, ऐसे ही एक लीग होता है जिसका नाम है बिग बैश लीग। तो अमेरिका के बिस बिग बैश लीग के लिए साइन अप करने वाले पहले भारतीय पुरुष, अ, पुरुष क्रिकेटर कौन बने हैं? तो आंसर हो जाएगा Unmukt Chand. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। उन्मुक्त चंद जो है ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। उन्मुक्त उन, उन्मुक्त चंद पहले ऐसे भारतीय क्रिकेटर बने हैं जिन्होंने बिग बैश लीग को ज्वाइन कर लिया है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं उन्मुक्त चंद का फोटो जिन्होंने बिग बैश लीग को ज्वाइन कर लिया है।
साथ ही साथ में ये बिग बैश लीग में कौन सी टीम से खेलेंगे? आंसर हो जाएगा वे Melbourne Melbourne Renegades Melbourne Renegades नाम की टीम में शामिल होंगे। ये वाला पॉइंट भी आपको याद रखना है। इसके बाद में करंट अफेयर्स का अगला शानदार क्वेश्चन बनता है कि भारत ने किस देश में आयोजित किए गए अंतर्राष्ट्रीय बहुपक्षीय युद्ध अभ्यास, जिसका नाम है ब्लू फ्लैग 2021 में हाल ही में पार्टिसिपेट किया है? तो आंसर हो जाएगा, तो पहले तो ये समझो कि दुनिया के कई देशों ने मिलकर एक सैन्य अभ्यास में पार्टिसिपेट किया है, जिस अभ्यास का नाम है ब्लू फ्लैग 2021 सैन्य अभ्यास। और इस अभ्यास को हाल ही में इजराइल देश में आयोजित किया गया है, जिसमें कि भारत की तरफ से एक टीम ने पार्टिसिपेट किया है। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा कि बहुराष्ट्रीय इस सैन्य अभ्यास में भारत ने पार्टिसिपेट किया है और इसको इजराइल में आयोजित किया गया है। तो भारत की तरफ से कुल कितने लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया है? तो भारत के कुल चौरासी, एट्टी फोर भारतीय सेना के जो कर्मचारी हैं उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया है। साथ ही साथ में इजराइल के जिस हवाई अड्डे पर, एयर, एयरबेस पर इस, आ, सैन्य अभ्यास को आयोजित किया गया है, उसका नाम है ओवाडा एयरबेस। ओवाडा एयरबेस में, ओवाडा, ओवाडा एयरबेस में इस सैन्य अभ्यास को हाल ही में आयोजित किया गया है। चूँकि इसको इजराइल में आयोजित किया गया है तो इजराइल के बारे में देख लेते हैं। इजराइल की कैपिटल है जेरूसलम, इजराइल की करेंसी है इजराइली सेकेल और इजराइल के प्राइम मिनिस्टर का नाम है नफ्ताली बेनेट, नफ्ताली बेनेट और इसके प्रेसिडेंट का नाम है इसाक हर्जोग। ठीक है, ये दोनों पॉइंट आपको याद रखने हैं क्योंकि रिसेंट में इसके प्राइम मिनिस्टर एंड प्रेसिडेंट दोनों चेंज किए गए थे, तो एग्जाम में ये इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है। करंट अफेयर्स का अगला शानदार क्वेश्चन बनता है कि हाल ही में जम्मू कश्मीर ने किस देश में आयोजन, आयोजित विश्व बाघिर जूडो चैंपियनशिप यानी कि world, world deaf judo championship में पहला स्थान हासिल किया है? तो आंसर हो जाएगा option number B France. France इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी फ्रांस इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिसने, जिस देश में आयोजित करी गई वर्ल्ड डीफ जूडो चैंपियनशिप ने जम्मू कश्मीर ने पहला स्थान हासिल किया है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं जम्मू कश्मीर को टीम को जिन्होंने इसमें पहला स्थान हासिल किया है। इसके बाद में अगला क्वेश्चन बनता है कि विश्व सुनामी जागरूकता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो आंसर हो जाएगा every year fifth of November को, हर साल पाँच नवंबर को सुनामी दिवस के लेकर जागरूकता दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं वर्ल्ड सुनामी अवेयरनेस डे जो कि हर साल फिफ्थ ऑफ नवंबर, पाँच नवंबर को मनाया जाता है, आपको पता होना चाहिए।
क्वेश्चन बनेगा कि अंतर्राष्ट्रीय बीज सम्मेलन 2021, इंटरनेशनल सीड कॉन्फ्रेंस 2021 में शामिल होने के लिए किस भारतीय राज्य को आमंत्रित, इनवाइट किया गया है? तो आंसर हो जाएगा इसका option number D Telangana. Option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि इंटरनेशनल सीड कॉन्फ्रेंस 2021, अंतर्राष्ट्रीय बीज सम्मेलन 2021 में शामिल होने के लिए तेलंगाना को हाल ही में आमंत्रित किया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब इसमें बहुत ही शानदार क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि इस सम्मेलन को आयोजित कौन सी संस्था कर रही है, तो इसको F A O, food and agriculture organisation के द्वारा आयोजित किया जा रहा है। अब आपके लिए क्वेश्चन इसमें बनता है कि एफ ए ओ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, इस चीज़ को कमेंट बॉक्स में लिखकर आप ज़रूर बताएँ। करंट अफेयर्स का अगला प्रश्न बनता है कि भारतीय वायुसेना ने किस देश के साथ में डेजर्ट वॉरियर, डेजर्ट वॉरियर नामक एक सैन्य अभ्यास आयोजित किया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी मिस्र। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, मिस्र इसका राइट आंसर हो जाएगा कि भारतीय वायुसेना ने डेजर्ट वॉरियर नाम का जो सैन्य अभ्यास है ये मिस्र देश के साथ में आयोजित किया है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप इसका फोटो भी देख सकते हैं। नवंबर 2021 में चर्चा में चल रहे कौन सी डबल आई के महानिदेशक यानी कि डायरेक्टर जनरल हैं? तो इस समय जो सी डबल आई नाम से ऑर्गेनाइजेशन है इसके डायरेक्टर जनरल हैं Chandrajit Banerjee. Option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा कि चंद्रजीत बनर्जी इसके डायरेक्टर जनरल हैं, महानिदेशक हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब ये जो ऑर्गेनाइजेशन है सी आई आई, इसका फुल फॉर्म एग्जाम में पूछा जाता है तो आंसर हो जाएगा confederation of Indian industries. Confederation of Indian industries इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके डायरेक्टर जनरल का क्या नाम है? इसके डायरेक्टर जनरल का नाम है चंद्रजीत बनर्जी और इसका जो मुख्यालय है ये नई दिल्ली में स्थित है। ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। करंट अफेयर्स का अगला शानदार क्वेश्चन बनता है कि नवंबर 2021 में अयोध्या में एक साथ कितने दीपक जलाने का record Guinness book of world में दर्ज कर दिया गया है? तो वर्ष 2021 में वैसे तो लगातार पिछले दो सालों से आप देख रहे होंगे कि अयोध्या में दीपावली के टाइम पर दीपक जलाने का गिनीज वर्ल्ड ऑफ रिकॉर्ड बनाया जा रहा है और हर एक नए साल में उस रिकॉर्ड को तोड़ा भी जा रहा है। तो इस बार जो रिकॉर्ड बनाया है वो बनाया है नौ लाख इकतालीस हज़ार पाँच सौ इक्यावन दीपों का। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा कि नौ लाख इकतालीस हज़ार पाँच सौ इक्यावन दीप जलाकर Guinness book of world record बना दिया गया है। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप इसका फोटो भी देख सकते हैं कि अयोध्या को जगमगाती हुई अयोध्या का फोटो आपने देखा होगा, ये वीडियो वायरल है।
और इसमें आप देख सकते हो ये इसका सर्टिफिकेट है जिसमें कि ऑप्शन नंबर बी नौ लाख इकतालीस हज़ार पाँच सौ इक्यावन दीप जलाकर इस रिकॉर्ड को हाल ही में बनाया गया है। अब इसमें आप और भी ये मतलब पॉइंट्स हैं जो कि एग्ज़ाम में शायद ना पूछे जाए, लेकिन आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए ज़रूरी है कि जो दीप जलाने का जो ये प्रोसेस है ये 2017 में इसको शुरू किया गया था और इससे पहले 2018 में तीन लाख एक हज़ार एक हज़ार एक सौ इक्यावन, दो हज़ार उन्नीस में पाँच लाख पचास हज़ार और 2020 में पाँच लाख इक्यावन हज़ार और 2021 में तो आपने देख लिया कितने दीपक जलाए गए हैं। इसके बाद में करंट अफेयर्स का अगला क्वेश्चन बनता है कि नवंबर 2021 में किस कंपनी ने चीन से अपना कारोबार बंद करने की घोषणा करी है? तो आंसर हो जाएगा कि हाल ही में ऑप्शन नंबर बी याहू। ठीक है, याहू कंपनी जो है वो चीन की पॉलिसी से परेशान होकर वहाँ से अपना कारोबार बंद कर रहा है। ऑप्शन नंबर बी याहू इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये वाला क्वेश्चन दोस्तों हम पहले भी कर चुके हैं, रिपीटेड है लेकिन इंपॉर्टेंट है, इस वजह से आपको फिर से करवा रहा हूँ कि हाल ही में माका ट्रॉफी यानी कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी निम्नलिखित में से किसने जीती है? तो आंसर हो जाएगा हाल ही में आ, Punjab university, option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा। पंजाब यूनिवर्सिटी ने इस ट्रॉफी को जीता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पंजाब यूनिवर्सिटी का फोटो। जो ये जो पंजाब यूनिवर्सिटी है ये चंडीगढ़ में स्थित है, जिसने अच्छे प्रदर्शन की वजह से इस पुरस्कार को जीता है। पंजाब के बारे में बात चली है तो वहाँ के फेमस जो डांस के फॉर्मेट हैं उसको देख लेते हैं। भांगड़ा, गिद्दा, किकली और झूमर, ये वहाँ के डांस के फॉर्मेट हैं। और पंजाब के इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स कौन-कौन से हैं? तो इसके अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं गुरु रामदास जी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। ये वाला क्वेश्चन जो है ये अमृतसर पंजाब में स्थित है और ये वाला क्वेश्चन पूछा गया था I B P S P O mains 2020 में पूछा गया था कि बताओ श्री गुरु रामदास जी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है। I B P S P O का क्वेश्चन है, चूँकि पंजाब से रिलेटेड है इस वजह से इसको रिवीजन भी करवा देता हूँ। अमृतसर में स्थित है। शहीद भगत सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये मोहाली पंजाब में स्थित है। इसके बाद में करंट अफेयर्स का अगला क्वेश्चन बनता है कि नवंबर 2021 में आईआरसीटीसी ने यात्रियों को संचार में अधिक विश्वास प्रदान करने के लिए किसके साथ एक साझेदारी करी है? तो आंसर हो जाएगा इसका हाल ही में ट्रू कॉलर के साथ में। नवंबर में आप लोग याद रखना आईआरसीटीसी ने, इस टाइप के क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, आईआरसीटीसी ने ट्रू कॉलर, ट्रू कॉलर के साथ में एक साझेदारी करी है, ट्रू कॉलर के साथ में एक साझेदारी करी है, जिसमें कि जो ट्रू कॉलर जो जो लोग भी इंडियन रेलवेज़ को कॉल करते हैं, 139 इंडियन रेलवेज़ का ऑफिशियल नंबर है। तो कई बार क्या होता है कि लोग गुमराह करके दूसरे नंबरों से कॉल करके ट्रेन का टिकट बुक हो गया या पैसे आप पे कर दीजिए, इस तरीके के फ्रॉड जो होते हैं उसको रोकने के लिए आईआरसीटीसी ने ट्रू कॉलर के साथ में एक करार किया है। आईआरसीटीसी की स्थापना 27 सितंबर 1999 में करी गई थी। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। इसके बाद में क्वेश्चन बनता है कि public affairs index, public affairs index PAI 2021 की रिपोर्ट के अनुसार बड़े राज्यों में किसने पहला स्थान प्राप्त किया है? तो आंसर हो जाएगा बड़े राज्यों में पहला स्थान हासिल किया है केरला ने। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। केरला ने बड़े राज्यों में पहला स्थान हासिल किया है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं Kerala, Tamil Nadu and Telangana emerges topper, ठीक है, पीएसी स्टडी। तो यहाँ पर केरला पहले स्थान पर है, तमिलनाडु दूसरे और तेलंगाना को तीसरे स्थान पर रखा गया है। अगर हम लोग इसी इंडेक्स को छोटे राज्यों में देखें तो छोटे राज्यों में सिक्किम, मेघालय और मिजोरम ये टॉप के तीन राज्य आते हैं। अगर हम लोग इसी को केंद्र शासित प्रदेशों में देखें तो पुदुचेरी, जम्मू कश्मीर और चंडीगढ़ ये टॉप के तीन केंद्र शासित प्रदेशों में आते हैं। क्वेश्चन बनेगा किस राज्य सरकार ने उत्तम बीज पोर्टल हाल ही में लॉन्च किया है? तो एक पोर्टल है जिसका नाम है उत्तम बीज पोर्टल, हाल ही में हरियाणा राज्य सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इसमें आप देख सकते हैं किसानों के हितों के लिए उत्तम बीज पोर्टल को शुरू किया गया है। इसमें क्या होगा कि बीजों की जो उपलब्धता है वो सुनिश्चित कराने के लिए एक ट्रांसपेरेंट सिस्टम बनाया गया है जिसमें कि किसानों को उचित रेट पर हर एक प्रकार का बीज उपलब्ध कराया जाएगा। तो इसको हाल ही में हरियाणा सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। हरियाणा का स्थापना हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ छाछठ को। याद रखना, स्थापना दिवस एग्जाम में पूछी जाती है। कैपिटल है इसकी चंडीगढ़, राज्यपाल का नाम है बंडारू दत्तात्रेय और मुख्यमंत्री का नाम है मनोहर लाल खट्टर। हरियाणा के राष्ट्रीय पार्क कौन-कौन से हैं? सुल्तानपुर और कालेसर नेशनल पार्क हरियाणा में स्थित हैं। इसके बाद में क्वेश्चन बनता है कि किस राज्य ने सेकेंड यानी कि द्वितीय राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य महोत्सव नेशनल ट्राइबल डांस फेस्टिवल 2021 को आयोजित किया है? तो आंसर हो जाएगा इसका हाल ही में छत्तीसगढ़ राज्य ने नेशनल ट्राइबल डांस फेस्टिवल 2021 को आयोजित किया है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये तीन दिवसीय थ्री डेज ये तीन दिवसीय three days national tribal dance festival है, जिसको हाल ही में छत्तीसगढ़ के रायपुर में आयोजित किया गया है। ठीक है, आगे चलते हैं। छत्तीसगढ़ की स्थापना कब हुई थी? तो छत्तीसगढ़ की स्थापना एक नवंबर सन 2020 में करी गई थी। छत्तीसगढ़ की राजधानी है रायपुर। इसके राज्यपाल का नाम है अनुसुईया उइके। इसके मुख्यमंत्री का नाम है भूपेश बघेल। आपको याद रखना है। अभी रिसेंट में एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था कि बताओ स्वामी विवेकानंद इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर है, तो ये छत्तीसगढ़ के रायपुर में स्थित है, आपको याद रखना है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में पांचवें गंगा उत्सव के दौरान किस संस्था ने Ganga atlas river of the past विकसित किया है? तो आंसर हो जाएगा कि पांचवें गंगा उत्सव के दौरान आईआईटी कानपुर के द्वारा एक एटलस बनाया गया है जिसका नाम है Ganga atlas river of the past. Ganga atlas जो है ये आईआईटी कानपुर ने हाल ही में विकसित किया है। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अब इसको लॉन्च किसने किया है? इसको लॉन्च किया है, इसको आईआईटी कानपुर के द्वारा तो विकसित किया गया है और इसको लॉन्च किया है जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है, जो कि आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसके बाद में अगला क्वेश्चन बनता है कि नवंबर 2021 में किस संस्था के द्वारा द एडॉप्शन गैप रिपोर्ट 2021 हाल ही में रिलीज़ करी गई है? तो आंसर हो जाएगा यूएनईपी। तो यूएनईपी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम इसका राइट आंसर हो जाएगा। United Nation United Nation Environment Programme इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिसने हाल ही में एक रिपोर्ट जारी करी है जिसका नाम है द एडॉप्शन गैप रिपोर्ट 2021। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस बार इस रिपोर्ट का छठा संस्करण रिलीज किया गया है। इस रिपोर्ट को कॉप 26 सम्मेलन के दौरान रिलीज किया है। अब ये जो कॉन कॉप 26 सम्मेलन है इसका फुल फॉर्म होता है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। <clears throat> तो इसी से रिलेटेड एक पॉइंट बनेगा, कॉप 26 सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया जा रहा है? तो इसको स्कॉटलैंड देश के ग्लासगो शहर में आयोजित किया जा रहा है। इसके बाद में करंट अफेयर्स का अगला शानदार क्वेश्चन बनता है कि नवंबर 2021 में यूनाइटेड किंगडम की सहायता की सरकार ने महात्मा गांधी का पहला स्मारक सिक्का लॉन्च किया है। सिक्के में प्रयुक्त जो कोट है वो क्या लिखा है। तो पहली बार यूके सरकार ने महात्मा गांधी के नाम पर एक सिक्के को रिलीज़ किया है और इन्होंने लिखा है my life is my message. Option number बीस का राइट आंसर हो जाएगा my life is my message, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आई होप आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करें और ये जो क्वेश्चन है इसका आंसर भी कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। Thank you for watching this video.